कर्मचारी चनायोग ने मल्टी टास्किंग स्टाफ और हवलदार की परिक्षा के लिए आधिकारिक अधिसूचना जारी कर दी है बतादे कि इच्छोक और योक्य उम्मिद्वार SSC की आधिकारिक वेबसाइट ssc.gov.in पर चाकर इसकी नौटिफिकेशन चेक कर सकते हैं बतादे कि SSE द्वारा जारी अधिसूचना के अनुसार इस परिक्षा के तहट MTS और हवलदार पदों पर पुल 8326 पदों पर भरती की जाएगी जिसमें 4887 मल्टि टास्किंग श्टाप के लिए पद होंगे वही 3449 पदों पर CBIC और CBN में हवलदार पदों के लिए भरती की जाएगी बतादे कि इसकी ऑनलाइन आविदन प्रकिरियाज शुरू कर दी गई है और 21 जुलाई 2024 तक चलेगी और आविदन शुल्क जमा करने की अंतिम्ति थी 1 अकस्त 2024 है आविदन शुल्क 100 रुपे निरधारित की गई है इसके अलावा आविदन फॉर्म में सुधार करने की अंतिम्ति थी 16 अगस्त से 17 अगस्त 2024 तक होगी मिली जानकारी के अनुसार SSC MTS tier 1 की परिक्षा की आधिकारी की तारिक्ष जल्द ही घुशित करती जाएगी बतायादी की अब परिक्षा ऑक्टूबर या नवंबर में आयुजित होने की संभावना जताई जा रही है वहीं अगर हम आयु की बात करें तो मिदवारों की आयु 18 से 25 वर्ष के बीच निर्धारित की गई है वहीं CIBC में हवलदार और MTS के कुछ पदों के लिए आयु सीमा 18 से 27 वर्ष निर्धारित की है